हेलो दोस्तों, नमस्ते। आपका फिर से एक नए वीडियो में स्वागत है और जो अपनी सीरीज चल रही थी उसी को आगे बढ़ाते हुए आज फिर से हाल ही में आरपीएससी द्वारा आयोजित एक परीक्षा का पेपर आपके सामने लेकर आया हूँ। कृषि अधिकारी, कृषि विभाग समीक्षा परीक्षा 2020, यानी इसका एग्जाम हुआ था उन्नीस एक दो हज़ार इक्कीस को। तो इस पेपर से आपको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर फायदा मिलने वाला है। कई बार जो प्रश्न है वापस रिपीट भी होते हैं दोस्तों, और पेपर का आपको लेवल भी पता चलेगा कि किस प्रकार के जीके के प्रश्न आपके यहाँ पर पूछे जा रहे हैं। तो दोस्तों इस पेपर को आप प्राप्त करने के लिए, इसकी पीडीएफ लेने के लिए आप टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। अगर दोस्तों आप भी कर रहे हो राजस्थान की किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नीचे लाल वाला बटन दबाकर, क्योंकि यहाँ पर हर प्रकार की अपडेट आपको उपलब्ध करवाई जाती है और स्टडी मटेरियल के साथ में। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर दोस्तों, ज़्यादा समय वेस्ट नहीं करेंगे, सीधे आंसर की यहाँ पर जो है अपन जांच करेंगे। मान सिंह को बिहार का सूबेदार किस वर्ष नियुक्त किया गया था? तो सही उत्तर यहाँ पर क्या होना चाहिए, बिल्कुल चार ऑप्शन आपके सामने है, तो पंद्रह सौ सत्तासी हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं दोस्तों। यहाँ पर एक तरफ साहित्यकार है और एक तरफ उनके शासक है, क्योंकि दोस्तों ज़्यादा अगर अपन प्रश्न को यहाँ पर पढ़ेंगे तो समय ज़्यादा हो जाएगा। तो अपन देखते हैं एक तरफ साहित्यकार और एक तरफ शासक, तो इनका आपको मिलान करना है, ये किन के दरबार में थे। तो यहाँ पर मुहणोत नैणसी की अगर बात करें दोस्तों तो आप सभी को पता है जो जसवंत सिंह थे उनके दरबार में थे ये। उसके बाद में बात की जाए तो महात्मा नरसेन की दोस्तों, तो महात्मा जो नरसेन थे दोस्तों वो किन के दरबार में थे, वो मालदेव के दरबार में थे। अत्रि की बात की जाए दोस्तों तो कुंभा के दरबार में और मुनि जेता राय सिंह के दरबार में थे। इस प्रकार से दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर तीन। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखिएगा, वैदिक यंत्रालय प्रिंटिंग प्रेस कहाँ स्थापित की गई थी? तो दोस्तों ये अजमेर के अंदर। नेक्स्ट प्रश्न देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एक तरफ नृत्य है और एक तरफ जाति है, आपको मिलान करना है। तो यहाँ पर राय नृत्य की बात की जाए तो सीधा संबंध भील जनजाति से हो जाएगा। मांदल की बात की जाए तो गरासिया से हो जाएगा। चरी की बात की जाए तो गुर्जर, और तेरह थाली कांबड़ नृत्य, कांबड़ जाति, ठीक है ना, ये रामदेव जी के मेले में किया जाता है। तो इस प्रकार से आप इसको आसान से मिलान कर सकते हो। और इसमें एक ट्रिक भी आप देख सकते हो दोस्तों कि राई नृत्य जो है भील जाति का, तो आपको यहाँ पर पता चल गया होगा कि एक के अंदर तीन है, बाकी किसी में भी नहीं है, तो आप इनको यहाँ पर हटा सकते हो और जो आपका ऑप्शन नंबर दो है यहाँ पर सही हो सकता है। यह विधि अपनाने से आपका परीक्षा के अंदर समय भी बचता है दोस्तों। चलिए आगे देखिएगा, दूध की थाली और खेराड़ी उपबोलियाँ राजस्थान की किस बोली से संबंधित है? तो दोस्तों ये है मारवाड़ी, जो कि राजस्थान की स्टैंडर्ड बोली है, यानी मानक भाषा मानी जाती है। अगला प्रश्न है, राजस्थान कवियों में नव जागरण के प्रथम कवि किसे माना जाता है? तो चार ऑप्शन आपके सामने है, सही उत्तर क्या होना चाहिए? बिल्कुल सूर्यमल मिश्रण, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। सुमेलित करना है, एक तरफ संगीतज्ञ है और एक तरफ उनकी रचना है, तो सुमेलित कर दीजिएगा दोस्तों। चलिए चांद खां की बात की जाए तो इनकी जो रचना है स्वर सागर, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। इसके बाद में पुंडरीक विट्ठल की बात की जाए दोस्तों तो राग मंजरी, और बात की जाए दोस्तों देवर्षि भट्ट की तो संगीत सार, और द्वारकानाथ की राग चंद्रिका। तो इस प्रकार से जो है इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। देखिएगा, मोती बेगम निम्न में से किस समाचार पत्र से संबंधित थी? तो जो राजपूत गजट था दोस्तों, उससे संबंधित थी मोती बेगम। अगला प्रश्न देखिएगा आपकी स्क्रीन पर है, एक तरफ मेले हैं और एक तरफ उन मेलों का आयोजन की जो है यहाँ पर महा दे रखा है। तो कौन सा मेला कब भरता है यहाँ पर देख लीजिएगा दोस्तों। पुष्कर के मेले की बात की जाए तो कार्तिक पूर्णिमा को भरता है, आप सभी को पता है। इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर बात की जाए जीण माता का मेला तो चैत्र में भरता है। इसके बाद में बात की जाए दोस्तों तो भरथरी का जो मेला है आपका वो भरता है यहाँ पर भाद्रपद के अंदर और डिग्गी कल्याण जी का श्रावण के अंदर। तो इस प्रकार से जो पहला ही ऑप्शन है यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसमें भी दोस्तों आप देख सकते हो केवल ए में तीन दे रखा है, इस प्रकार से आप सही कर सकते हो। चलिए, प्रतिक्रमण प्रतिक्रमण चूर्णी ग्रंथ किस चित्र शैली से संबंधित है? बहुत ही फेमस प्रश्न है, तो मेवाड़ शैली इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक तरफ शैली और उपशैली है और उनसे संबंधित चित्रकार है, तो इनको आपको मिलान करना है। बिल्कुल दोस्तों, आपके आने वाले एग्जाम में बहुत सारे प्रश्न डायरेक्ट यहाँ से रिपीट होने वाले हैं, तो चिंता मत कीजिएगा, वीडियो को ध्यानपूर्वक देखिएगा। चलिए, तो यहाँ पर दोस्तों तिजारा की अगर बात की जाए तो इसमें ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा नंदराम और जमुना दास। इसके बाद में बात की जाए अलवर के बारे में तो अलवर में बलदेव और गुलाम अली। जयपुर की यहाँ पर बात करते हैं दोस्तों तो साहिब राय और मोहम्मद शाह, ठीक है ना। इसके बाद किशनगढ़ की बात करें दोस्तों तो मूलराज और भीकमचंद। चलिए आगे बढ़ते हैं, तो इसका आंसर आपको बताता हूँ मैं, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट देखिएगा, मेवाड़ प्रजामंडल का अस्थायी कार्यालय कहाँ स्थापित किया गया था? यानी अस्थायी जो कार्यालय था वो अजमेर के अंदर स्थापित किया गया था। नेक्स्ट देखिएगा, डाबी के किसान आंदोलन में झंडा गीत गाते गाते राज्य पुलिस की गोली से कौन शहीद हो गए थे? तो सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों नानक जी भील यहाँ पर शहीद हो गए थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्न में से कौन सा साक्ष्य हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप को विजयी मानता है? तो दोस्तों जो है ये सारे साक्ष्य मानते हैं। राज प्रशस्ति की बात करें चाहे राज प्रकाश या जगदीश मंदिर प्रशस्ति, सभी में जो है महाराणा प्रताप को यहाँ पर विजयी माना है, ठीक है। चलिए, महाराजा मान सिंह की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? तो आप सभी को पता है दोस्तों, जो महाराणा महाराजा मान सिंह है इनकी मृत्यु, बिल्कुल दोस्तों इसमें जो आरपीएससी ने आंसर माना है वो महाराष्ट्र माना है। अगर आपको कुछ डाउट लग रहा है तो आप कमेंट करके जरूर बताएँ, लेकिन जो ऑफिशियल आंसर की थी उसमें महाराष्ट्र सही माना है इसमें, ठीक है। चलिए, प्रेम विनोद नामक ग्रंथ किसकी रचना है? प्रेम विनोद जो है दोस्तों छत्र कंवरी की रचना है। किनकी है? छत्र कंवरी। अगला देखिएगा, सत्रह अठारह सौ अठारह की संधि के पश्चात ब्रिटिश विरोधी भावना रखते हुए जोधपुर के किस महाराजा ने अंततः संन्यास ले लिया था? तो महाराजा मानसिंह की बात हो रही है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर देखिएगा, पीड़ितों का पंचीड़ा नामक जो गीत है ये किसकी रचना है? पंचीड़ा नहीं है दोस्तों, यहाँ पर पीड़ितों का पंचीड़ा, तो ध्यान रखना है ये विजय सिंह पथिक, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा सही।
बिजोलिया ठिकाने का संस्थापक कौन था? बहुत ही आसान सा प्रश्न है, तो Ashok Parmar, option number B यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नवीन राजस्थान नामक समाचार पत्र बंद होने के पश्चात पुनः किस नाम से प्रकाशित हुआ था? तो दोबारा दोस्तों तरुण राजस्थान के नाम से इसको शुरू किया गया था। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक महत्वपूर्ण जानकारी आपको देना चाहता हूं। अगर आप भी कर रहे हो आरपीएससी, आरएस, प्री और मेंस एग्जाम की तैयारी, तो Unacademy आपके लिए लेकर आई है सर्वश्रेष्ठ फैकल्टी के साथ में पूरा कंप्लीट कोर्स, जो कि शुरू हो रहा है दोस्तों 4 सितंबर 2021 से। इस कोर्स के लिए दोस्तों आप यहाँ पर इनरोल हो सकते हो, उसमें आप मेरा कोड यूज़ करके subscription ले सकते हो। कोड है दोस्तों Study With Mk 70, ताकि आपको 10% का डिस्काउंट मिल सके। इसमें इंडिया के टॉप एजुकेटर द्वारा जो हाल ही के अंदर आरपीएससी में सिलेक्ट हुए हैं दोस्तों, उनके द्वारा अच्छी तैयारी आपको करवाई जाएगी। साथ में class notes, पीडीएफ, weekly quiz, doubt clearing session, unlimited study material, ये सब आपको मिलने वाला है। साथ में आप देख सकते हो दोस्तों इन सब की जो रैंक वगैरह है वो भी यहाँ पर आपको प्रदर्शित हो रही होगी। तो अच्छी तैयारी कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, अभी जाकर तैयारी जारी रखें। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखिएगा, राजस्थान की रियासतों के एकीकरण का आरोही क्रम लिखिएगा। एकीकरण का आरोही क्रम यहाँ पर पूछा है, तो यानी दोस्तों सबसे पहले इसमें जो प्रश्न के अनुसार अपन बात करें तो टोंक, उसके बाद में बात की जाए दोस्तों उदयपुर की, उसके बाद में बात की जाए यहाँ पर तो जैसलमेर और अजमेर। अजमेर का लास्ट में हुआ था, आप सभी को पता है, तो इसी वजह से ये आरोही क्रम हो गया। आरोही क्रम होता है दोस्तों बढ़ता हुआ क्रम, ठीक है ना, बढ़ते हुए क्रम को आरोही क्रम बोला जाता है, ठीक है, और अवरोही क्रम बोला जाता है घटता हुआ क्रम, जैसे 3 2 1। तो इस प्रकार से जो है आप इसमें देख सकते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। राजस्थान की पर्वत चोटियों के समूह को उनकी ऊंचाई के अनुसार अवरोही क्रम में चयनित कीजिएगा। तो अवरोही क्रम यहाँ पर बताना है दोस्तों, तो घटता हुआ जो क्रम है वो आपको यहाँ पर बताना है। सबसे बड़ी चोटी कौन सी है इसमें से? सायरा, उसके बाद में डोरा, फिर नागपाड़, फिर बिलाली, ठीक है। सायरा, डोरा, नागपाड़, बिलाली, कई बार पेपर में छप चुका है यह प्रश्न और आगे आने की पूरी इसकी संभावना रहेगी, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, एक तरफ नदी और उनकी सहायक नदी है, तो आपको बताना है कौन सी इसमें से सुमेलित नहीं है। तो माही की जो है दोस्तों ये वाकल सहायक नदी नहीं है, बाकी सब ठीक है। बनास की कोठारी है, लूणी की सागी है, काली सिंध की आऊ है। तो कमेंट करके बताएं कि जो है माही की सहायक नदी कौन सी है या फिर वाकल किस नदी की सहायक नदी है, ठीक है, ये आपके लिए क्वेश्चन है। चलिए एक तरफ जिला है और एक तरफ झील है, तो आपको यहाँ पर मिलान करना है कि कौन सी झील किस जिले के अंदर है। तो अजमेर के अंदर सबसे पहले बात करें दोस्तों तो फॉय सागर आती है, आप सभी को पता है। उसके बाद में बात की जाए दोस्तों तो डूंगरपुर के अंदर जो झील आती है आपकी वो कौन सी आएगी? बिल्कुल 4 नंबर गेप सागर, ठीक है। जोधपुर की बात की जाए दोस्तों तो प्रताप सागर और भुज झील जैसलमेर के अंदर, ठीक है। तो ऐसे करके अपना जो आंसर है यहाँ पर 2 करेक्ट हो जाएगा।
तीन चार एक दो। अगला प्रश्न देखिएगा विद्यार्थियों, निम्न में से सालर वन किस जिले में नहीं पाए जाते हैं? जो सालर वन है वो किस जिले के अंदर नहीं पाए जाते हैं? तो कोटा में नहीं पाए जाते हैं। थोड़ी स्पीड बढ़ाएंगे दोस्तों क्योंकि प्रश्न बहुत ज़्यादा है और मैं चाहता हूँ कि आपको पचास प्रश्न इसमें करवाऊँ ताकि आपको फ़ायदा हो सके। चलिए, कोपेन के वर्गीकरण के अनुसार निम्न में से किन जिलों में ए डब्ल्यू प्रकार की जलवायु पाई जाती है? तो यहाँ पर बांसवाड़ा और झालावाड़ जो अपना दक्षिणी राजस्थान है वहाँ पर। मुकुंदरा की पहाड़ियाँ कौन से भाग के अंदर आती है? तो हाड़ौती पठार के अंदर आती है, ठीक है। कौन सा सुमेलित नहीं है इसमें से? तो जो माही नदी है ये यहाँ पर खमनौर की पहाड़ियों से नहीं निकलती है। तो कमेंट करके बताएं दोस्तों माही नदी कहाँ से निकलती है। बाकी बेड़च, गोगुंदा, गंभीर, जावाद पहाड़ियाँ, बाणगंगा, बैराठ पहाड़ियाँ। अगला देखिएगा, 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान के किस जिले का ग्रामीण लिंगानुपात 1000 से अधिक था? बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये प्रश्न। तो पाली का जो था दोस्तों 1000 से ज़्यादा था। ग्रामीण लिंगानुपात यहाँ पर पूछ लिया, देखो कितना इंपॉर्टेंट प्रश्न पूछा जनगणना से संबंधित। 2001 से 2011 के मध्य राजस्थान के किस जिले में अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या में सर्वाधिक दशकीय परिवर्तन अंकित किया गया है? तो यहाँ पर दोस्तों नागौर की बात हो रही है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिएगा, नीचे दिए गए कोड के आधार पर सही कथन का चयन कीजिएगा। यह प्रश्न दोस्तों कई बार रिपीट हो चुका है, तो बिल्कुल यहाँ पर जो है इसमें तीनों जो कथन है वो सही हो जाएंगे। ए यानी 2011 में कोटा जिले में छिहत्तर पॉइंट छः साक्षरता अंकित की गई थी। उसके बाद में बी 2011 में जालोर की महिला साक्षरता न्यूनतम थी बिल्कुल। और तीसरा नंबर है बीकानेर जिले की 2011 की न्यूनतम जनसंख्या घनत्व अंकित की गई थी बिल्कुल दोस्तों। चलिए, और जो यहाँ पर ये बताया जा रहा है डी इसमें 2011 में जनसंख्या दशकीय वृद्धि दर इक्कीस पॉइंट तीन रही, तो यहाँ पर ए बी डी सही होगा इसका, ठीक है दोस्तों। यानी दोस्तों सी नहीं होगा इसके अंदर, थोड़ा ध्यान से देखना है, ए बी और डी, ठीक है। हाँ, तो यहाँ पर मिलान कर लीजिएगा, option number C A B D इसमें सही होगा। चलिए आगे देखिएगा, निम्न में से जिलों का कौन सा युग्म जल भराव यानी सेम की सदस्य जो समस्या है उसे यहाँ पर प्रभावित हो रहा है, तो कौन सा है वो बताओ जल्दी से। गंगानगर और हनुमानगढ़ आपको पता ही है। सूराघाट व शिवपुर घाट कहाँ पड़ते हैं? मध्य अरावली में। चलिए अगला देखिए, लूणी नदी के जल प्रदूषण का मुख्य कारण कितनी बार आ चुका है? रंगाई एवं छपाई उद्योग। किस वर्ष राजस्थान राज्य पर्यावरण नीति घोषित की गई थी? फरवरी 2010। मरुस्थलीकरण का मानव जाति कारक नहीं है, तो आपको पता है कौन सा नहीं है, अल्प वर्षा, ठीक है ना। अब इसमें मानव जाति का क्या रोल हो सकता है आपको पता है, ये तो कुदरत से होती है नेचुरल, ठीक है ना। चलिए अगला देखिएगा, नवलखा झील, तो बूंदी के अंदर नवलखा झील। कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार बाड़मेर एवं झुंझुनू जिले किस जलवायु प्रदेश में समाहित है? तो ये दोस्तों बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू, ठीक है, sorry B S H W.
अगला देखिएगा 2011 की जनगणना के अनुसार निम्न में से किस जिले में नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत न्यूनतम है? यानी नगरीय जनसंख्या वहाँ पर नहीं है बिल्कुल भी, तो दौसा के अंदर न्यूनतम है दोस्तों प्रश्न के अकॉर्डिंग, ठीक है। छप्पन मैदान का भाग है, तो छप्पन जो मैदान है बहुत ही आसान सा प्रश्न है, इसमें दोस्तों छप्पन का मैदान बिल्कुल माही बेसिन हो जाएगा, लूणी बेसिन नहीं होगा, माही बेसिन, छप्पन गांवों का समूह। चलिए, किस जिले में शुष्क सागवान वन पाए जाते हैं? तो दोस्तों बांसवाड़ा के अंदर जो है आपके शुष्क सागवान वन पाए जाते हैं। अगला देखिएगा, राजस्थान के किस स्थल से पुरापाषाणिक युगीन उपकरण प्राप्त हुए हैं? तो ये हुए हैं दोस्तों बानगढ़ से, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, एक तरफ स्थल है और एक तरफ जिला है, तो आपको सही कूट का यहाँ पर चुनाव करना है। तो बिल्कुल यहाँ पर सिंगी तालाब की अगर बात करें अपन तो ये नागौर के अंदर है। तिलवाड़ा की यहाँ पर बात करें दोस्तों तो बाड़मेर और बीजक की पहाड़ी, भीमजी की डूंगरी, ये सब जयपुर के अंदर है और नगरी चित्तौड़गढ़ के अंदर। इस प्रकार से आपका तीन नंबर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए, राजस्थान में लोहा धातु के प्राचीनतम साक्ष्य किस पात्र संस्कृति से प्राप्त हुए हैं? बहुत इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ पर देख लीजिएगा, काले व लाल रंग की मर्दभांड संस्कृति बी एंड आर, ठीक है, बी एंड आर. चलिए अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नलिखित प्राचीन नगरों में से किस स्थान पर नहर के अवशेष प्राप्त हुए हैं? तो नहर के जो हुए हैं दोस्तों नगरी के अंदर हुए, न से नगरी न से नहर, आप याद रख लेना। गुप्तकालीन भ्रमर माता का मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो छोटी सादड़ी के अंदर है दोस्तों भ्रमर माता का मंदिर। बिजोलिया अभिलेख के अनुसार सांबर झील का निर्माण चौहान वंश के किस शासक ने करवाया था? तो आपको पता ही है, वासुदेव ने। अगला देखिएगा, जैन विजय स्तंभ कहाँ पर स्थित है? तो यह है दोस्तों चित्तौड़गढ़ के अंदर। कहाँ पर है? चित्तौड़गढ़ के अंदर। अगला प्रश्न देखिएगा, आपको सुमेलित करना है, एक तरफ संत है और एक तरफ उसकी जाति है दोस्तों, तो जल्दी से यहाँ पर सुमेलित कर दीजिएगा। सबसे पहले बात की जाए जसनाथ जी की, तो जसनाथ जी का संबंध है दोस्तों जाट जाति से, ठीक है। लालदास जी की यहाँ पर बात करें अपन तो मेव जाति से संबंध रखते हैं लालदास जी। उसके बाद में दोस्तों बात करें अपन रज्जब जी की तो पठान और बखना जो है मिरासी, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका ऑप्शन नंबर दो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला देखिएगा, अंतिम प्रश्न है और इसकी पीडीएफ के लिए फिर कह रहा हूँ टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना और ऐसे ही रोजाना ओल्ड पेपर और स्टडी मटेरियल पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें दोस्तों और घंटे वाला बटन चेक कर लें क्योंकि कई भी जो अपडेट है आपसे मिस ना हो। चलिए देखिएगा, खातौली युद्ध के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है? यहाँ पर गलत है, उसको पहचानना आपको। खातौली का जो युद्ध हुआ था तो यहाँ पर देखिएगा इसमें दो नंबर हो जाएगा। खातौली मेवाड़ और मारवाड़ सीमा पर स्थित सामरिक महत्व का स्थल था। यहाँ पर दोस्तों ये कथन बिल्कुल असत्य है। बाकी यहाँ पर सारे सही है। युद्ध सांगा और इब्राहिम लोदी के मध्य हुआ था। इस युद्ध में सांगा ने इब्राहिम लोदी के पुत्र को बंदी बना लिया था, बिल्कुल दोस्तों। और महाराणा सांगा ने इस युद्ध में, जो महाराणा सांगा था इस युद्ध में लंगड़ा हो गया था।
तो यहाँ पर देख सकते हो आप, इस प्रकार से मैंने सारे क्वेश्चन आपको करवा दिए हैं। फिर भी अगर कोई प्रश्न में डाउट है दोस्तों तो बिल्कुल आप निसंकोच कमेंट कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों आपको पता है आरपीएससी आंसर क्या मानती है और किताबों के अंदर क्या दे रखा है, वो अलग अलग मत रहता है हर एक दो क्वेश्चन के अंदर, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।